इस सेशन में हम Instructional Objectives के बारे में पढ़ेंगे और Instructional Objectives को दो लेवल्स पे हम देखेंगे, एक जिसको हम कहते हैं जनरल Objectives और दूसरे स्पेसिफिक Objectives। ये दोनों बेसिकली इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव के दो लेवल्स हैं। अब पहले हम ये देखते हैं कि Instructional Objectives का सोर्स क्या है, हमें पता कहाँ से चलता है कि हमारे पढ़ाने के मकासद जो हैं वो क्या होने चाहिए। पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखें तो हमारे पास सबसे बुनियादी डॉक्यूमेंट जो हमें इसमें मदद करता है वो नेशनल करिकुलम का डॉक्यूमेंट है, जिसके अंदर ये बताया गया होता है कि हमने इस कोर्स में क्या पढ़ाना है। उसके बाद फिर उस नेशनल करिकुलम पे बेस करके, बुनियाद रख के, उसको इस्तेमाल करते हुए हम टेक्स्ट बुक्स बनाते हैं। सो, हमारे पास तो बुनियादी तौर पे यही दो सोर्स हैं जो हम यहाँ इस्तेमाल करते हैं। दुनिया में इसके अलावा और भी बहुत सारे सोर्सेज इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के जो हैं डॉक्यूमेंट्स हैं उनको भी लोग इस्तेमाल कर लेते हैं, इसी तरह से और भी चीज़ें। लेकिन हम क्योंकि अपने कॉन्टेक्स्ट में देखना चाह रहे हैं तो हम सिर्फ यही देखते हैं कि ये दो चीज़ें हैं बुनियादी तौर पे जो हमें गाइड करती हैं कि हमें Instructional Objectives जो हैं वो किस तरह के बनाने हैं। आप कहीं भी किसी भी सोर्स से ले रहे हों, Instructional Objectives की सिलेक्शन के वक्त या उनके लिखने के वक्त, दोनों सूरतें होती हैं। दोनों सूरतों में से किसी भी सूरत में जो चीज़ जहन में रखनी है वो ये है कि जो इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव हम बनाएं वो कंप्लीट होना चाहिए। एक ऑब्जेक्टिव एक पर्टिकुलर चीज़ को पूरी तरह से कवर करता हो, वो आपके कोर्स के मकासद के साथ मैच करता हो, अप्रोप्रिएट हो। अप्रोप्रिएट से यहाँ मुराद है कि जिस लेवल ऑफ के बच्चों के लिए बनाना है उनकी एज के लिहाज से भी अप्रोप्रिएट हो और जो कंटेंट आप कवर करने जा रहे हैं उसको भी पूरी तरह से कवर करता हो। सो हम अप्रोप्रिएटनेस से हमारी ये मुराद है। हो जाने वाला हो, फीजिबल होना चाहिए। साउंडनेस का मतलब है कि उसके अंदर ये स्ट्रेंथ हो जिससे हमें ये समझ आ पाए कि ये चीज़ जो है ये करने में सेंसिबल लगती है, और इसके साथ उसका फिजिबल होना यानी उसका किया जाना भी मुमकिन होना चाहिए। सो हम जनरल ऑब्जेक्टिव कहीं से भी पिक करें, उस सूरत में इन चार बातों का ध्यान रखना है हमने कि उसके अंदर ये चार खसूसियात ज़रूर होनी चाहिए। आप खुद लिख रहे हैं या आप कहीं से ले रहे हैं, दोनों सूरतों में ये बातें ध्यान में रखने वाली हैं। अब हम इसके बाद Instructional Objectives की अगली जो हमने अभी पहले कहा था कि इसकी दो स्टेजेस पे हम इसको लेते हैं, जनरल ऑब्जेक्टिव और फिर स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव। जनरल ऑब्जेक्टिव के तहत बहुत सारे स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव बनाए जाते हैं और जैसा कि इनके नामों से ज़ाहिर होता है, जनरल ऑब्जेक्टिव जो होता है इसके अंदर एक ख़ास लेवल ऑफ जनरलिटी होना चाहिए। अच्छा, ये बात जो है ऐसे फ़िक्रे में बोल देने से शायद बहुत अच्छी तरह समझ ना आए, लेकिन जब अगली स्लाइड्स में जाएंगे हम और कोई ऑब्जेक्टिव लिखा हुआ नज़र आएगा तो मैं आपको इस बात को दोबारा से समझाने की कोशिश करूँगा कि जनरलिटी से हमारी मुराद क्या होती है।
यानी ऑब्जेक्टिव लिखते वक्त इतना ब्रॉड ज़रूर हो कि उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें कवर की जा सकें जो उससे मुतल्लिक हैं, इतना नैरो ना कर दिया जाए कि वो टॉपिक ही बन जाए। इसी तरह स्पेसिफिक भी होना चाहिए, ये बहुत जेनेरिक नहीं होना चाहिए। स्पेसिफिक से हमारी मुराद ये है कि वो किसी ख़ास कंटेंट, किसी ख़ास स्किल को फोकस भी करता हुआ नज़र आए। ये बात यहाँ पढ़ने से आपने ऐसी बस ज़हन में रखनी है और जो ही आगे हम मिसाल पे पहुँचेंगे तो मैं इसकी वजाहत आपके लिए और कर देता हूँ। मसलन ये देखिए, इसकी मिसालें दी हुई हैं। नोज़ बेसिक टर्मिनोलॉजी, ये एक जनरल ऑब्जेक्टिव है। अब देखिए कि ये जनरल जब मैंने कहा तो जनरल से मुराद ये है कि हमने इसके अंदर कोई कंटेंट ये नहीं कहा कि नोज़ बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ या बेसिक डेफिनेशन ऑफ गैस, ये नहीं कह दिया। Knows the definition of Islam, ये नहीं कहा। हमने इसको बहुत जनरल रखा, बेसिक टर्मिनोलॉजी। अभी टर्मिनोलॉजी जो है ये बड़ा ब्रॉड लफ्ज़ है, किसी चीज़ से मुतल्लिक भी टर्मिनोलॉजीज़ हो सकती हैं। सो, जब हमने ये कहा कि जनरल ऑब्जेक्टिव जो है उसके अंदर एक लेवल ऑफ जनरलिटी होना चाहिए, तो जनरलिटी से ये मुराद है कि उसके राइटअप में ये स्टाइल है कि उसके अंदर जब हम लफ्ज़ लिखें बेसिक टर्मिनोलॉजी तो ये बहुत किसी भी टॉपिक आपकी किताब में किसी भी चैप्टर पे ये जनरल ऑब्जेक्टिव अप्लाई किया जा सकता है, क्योंकि टर्मिनोलॉजीज तो हर कंटेंट एरिया में नज़र आएंगी। लेकिन अगर हम यहाँ कोई कंटेंट फिक्स कर देते तो इसका मतलब है फिर ये जनरल ना रहता, ये स्पेसिफिक बन जाता। इसी तरह इसका पहला लफ्ज़ देखें, एक वर्ब है नोज़, अगले में देखिए पहला लफ्ज़ है अंडरस्टैंड्स, तीसरे में है रिलेट्स, अप्लाइज, इंटरप्रेट। ये तमाम वर्ब हैं, यानी ये वो चीज़ें हैं जो कि ये ज़ाहिर करती हैं कि स्टूडेंट से हमारी तवक्को क्या है, इस इस ऑब्जेक्टिव के तहत हम जानना क्या चाहते हैं। मतलब नोज़ का मतलब है कि ये ब्लूम की टेक्सोनोमी को अगर आप रेफ़र करें तो ये हमने पढ़ा था कि ये उसका सबसे लोएस्ट लेवल ऑफ लर्निंग, और ये वर्ब उस लोएस्ट लेवल ऑफ लर्निंग की मेजरमेंट को ज़ाहिर करता है। इस तरह दूसरी स्टेटमेंट देखिए, अंडरस्टैंड्स कॉन्सेप्ट्स। अब कॉन्सेप्ट्स में किसी टॉपिक का नाम नहीं लिखा, किसी भी टॉपिक के कॉन्सेप्ट इसमें कवर किए जा सकते हैं, लेकिन अंडरस्टैंड्स उसको लिमिट कर देता है। जो पिछली स्लाइड में दो पॉइंट मैंने बताया कि जनरलिटी होनी चाहिए और उसको स्पेसिफिक इनफ होना चाहिए जिससे हम उसके अंदर मेजर की जाने वाली स्किल्स को अंदाज़ा लगा सकें कि वो कौन सी हैं। सो अंडरस्टैंड्स उसका लेवल ऑफ लर्निंग मुतय्यन करता है, और कॉन्सेप्ट्स, सिर्फ कॉन्सेप्ट लिखने से मुराद है कि वो कोई भी कॉन्सेप्ट किसी भी चैप्टर किसी भी टॉपिक से हो सकता है। आप इन तमाम स्टेटमेंट्स को पढ़िए, इनमें स्पेसिफिसिटी से मुराद है कि लेवल ऑफ लर्निंग फिक्स कर दिया गया और आगे हमने कोई कंटेंट नहीं लिखा, बल्कि एक ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल किया जिसके ज़रिए से इसका कंटेंट का स्कोप महदूद ना हो सके। मसलन आप एक और स्टेटमेंट मैं पढ़ता हूँ, देखें, applies principles to new situation. अब अप्लाइज जो है ये उसका लेवल ऑफ लर्निंग का तयन कर देता है। ये ब्लूम की टेक्सोनोमी में तीसरा लेवल ऑफ लर्निंग था।
जबकि प्रिंसिपल्स टू न्यू सिचुएशंस, अब ये न्यू सिचुएशंस और असूलों का इस्तेमाल करके नए नई सिचुएशन के मसाइल को हल करना, तो वो मसला तो किसी भी टॉपिक में से लिया जा सकता है। सो जनरलिटी और स्पेसिफिसिटी का ये बैलेंस होता है एक तरह से। इसको लिखने के बुनियादी असूल चंद मैं आपको बताता हूँ। आपने जब भी जनरल ऑब्जेक्टिव लिखना होगा तो वो हमेशा एक वर्ब से शुरू होगा, जैसे आपने अभी देखा knows, understands, relates, applies, analyzes, इस तरह के किसी लफ्ज़ से शुरू होगा। और ये हिंट के तौर पे आप याद रख सकते हैं कि ये लफ्ज़ यूजुअली ब्लूम की टेक्सोनोमी के किसी न किसी लेवल के साथ मुतल्लिक होते हैं। एक जनरल ऑब्जेक्टिव में एक ही चीज़ को फोकस करना चाहिए, कंटेंट के लिहाज से भी और स्किल के लिहाज से भी। मसलन मैं ऐसा ऑब्जेक्टिव नहीं लिख सकता जिसमें ये हो knows and understands this and that, knows and understand इकट्ठा नहीं, या नोज या अंडरस्टैंड, या अप्लाइज या अंडरस्टैंड, इनमें से एक वर्ब इस्तेमाल होगा। इसी तरह आगे जाके knows and understands basic concepts and graphical representations, नहीं, ये दो बातें इकट्ठी आगे नहीं डालूंगा। एक नोज कॉन्सेप्ट्स, बस कॉन्सेप्ट के साथ दूसरा कंटेंट का एरिया भी नहीं डालना और नोज के साथ कोई और वर्ब भी नहीं डालना, यानी एक स्टेटमेंट में एक चीज़ को फोकस करना है। हमने जैसे अभी पहले भी जिक्र किया कि जब आप इसकी स्टेटमेंट लिखें तो इसको कोर्स कंटेंट से फ्री रखें, यानी कोर्स कंटेंट बाउंड ना करें। अंडरस्टैंड कॉन्सेप्ट्स में कॉन्सेप्ट ने कंटेंट बाउंड नहीं किया, वो कॉन्सेप्ट जो है वो अखलाकियात में से भी हो सकता है, वो कॉन्सेप्ट जो है इबादत में से भी हो सकता है, वो किसी भी टॉपिक इस्लामियात में से लिया जा सकता है, मिसाल के तौर पर बता रहा हूँ। तो इसलिए इसको आप यानी जनरलिटी से मुराद कंटेंट फ्री रखने से मुराद ये है कि वो टॉपिक स्पेसिफिक ना हो जाए। इसी तरह जब आप ऑब्जेक्टिव्स लिखें तो ये कोशिश करिए कि उनमें ओवरलैप ना हो। एक ऑब्जेक्टिव में जो चीज़ मेजर कर ली वो अब दूसरे ऑब्जेक्टिव्स में दोबारा दोबारा उसको ना आने दें। इससे हर ऑब्जेक्टिव अलहदा अलहदा मेजरेबल होगा और ओवरलैपिंग से अवॉइड करेंगे। ये इसके चंद असूल थे इनको लिखते वक्त, जिनको स्टेटमेंट लिखते वक्त आपने ध्यान रखना है। और जो स्टेटमेंट्स मैंने आपको मिसाल के तौर पे इससे पहले वाली स्लाइड पे दिखाई, उन तमाम को लिखते वक्त इन असूलों का ध्यान रखा गया। सो आप जब पढ़ें और आपको इन असूलों को अप्लाई करने की समझ ना आए तो आप वो मिसालें देख के अपने लिए याद दहानी के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं उसको। इसका अगला लेवल जो था, हमने कहा स्पेसिफिक लर्निंग आउटकम्स जिन्हें आप कहते हैं। आजकल लफ्ज़ बहुत यूज़ होता है एस एल ओज जिनको आप कहते हैं, स्पेसिफिक लर्निंग ऑब्जेक्टिव कह लें, स्पेसिफिक लर्निंग आउटकम्स कह लीजिए। अब हर जनरल ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए हम उसे ब्रेक डाउन करते हैं उसके स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स में। यानी हमने कहा कि नोज़ कॉन्सेप्ट, तो अब मुझे ये फ़ैसला करना है कि नोज़ कॉन्सेप्ट से क्या मुराद थी मेरी।
और उन कॉन्सेप्ट्स को जानना अगर हो तो उनको कैसे मैं ब्रेक डाउन करूँ छोटे छोटे एक्शंस में जिनके ज़रिए से वो इसको समझ सकते हों। तो पहली बात तो ये हो गई कि हर स्पेसिफिक लर्निंग आउटकम किसी न किसी जनरल ऑब्जेक्टिव के साथ एसोसिएटेड होती है। जनरली देखा गया है कि लोग एक साइड पे ऑब्जेक्ट जनरल ऑब्जेक्टिव लिख लेते हैं, दूसरी तरफ एक लिस्ट स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स की बना लेते हैं। बाद में ये समझ आना मुश्किल हो जाता है कि कौन सा स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव कौन से जनरल ऑब्जेक्टिव से मुतल्लिक था। तो लिहाजा शुरू से ये करिए कि फ़र्ज़ कर लें मेरा objective number one, general objective one है अंडरस्टैंड्स कॉन्सेप्ट्स, तो इससे मुतल्लिक जितने मैं स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव लिखूं वो इसके नीचे आने चाहिए, ताकि मैं बाद में मुझे पता हो कि मैंने कौन सा स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव किस जनरल ऑब्जेक्टिव के लिए लिखा था। इससे मेरे अपने समझने में आसानी होती है। सो जनरल स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव असल में हमें समझाता है कि असेसमेंट करते वक्त हम इसकी असेसमेंट कैसे करें, क्योंकि ये ज़्यादा नैरो होता है, स्पेसिफिक होता है और एक तरह के समझ लें कि माइलस्टोन्स होते हैं जिनको कंप्लीट करेंगे तो जनरल ऑब्जेक्टिव अचीव हुआ या नहीं हुआ, इस बात की समझ आती है। इनकी मिसाल मसलन इस तरह से हो सकती है, क्लासीफाई ज्योमेट्रिकल शेप्स। अब इसमें भी देखिए कि सवाल में और इसमें फ़र्क है। अगर मैं ये कह, इस, इसमें ज्योमेट्रिकल शेप्स तो बहुत सारी हैं, जैसे रेक्टेंगल है, ट्रायंगल है, ट्रेपेजियम है, पैरेललोग्राम है, बहुत सारी हैं। मैंने किसी का नाम नहीं लिखा, सिर्फ लिखा ज्योमेट्रिकल शेप्स। लेकिन उससे पहले जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया वो है क्लासिफाई। क्लासिफाई एक्शन वर्ब है, यानी स्टूडेंट ने ये काम करके मुझे दिखाना है और ये डूएबल काम है। ये तो उस उस क्लासिफाई करना है उसने गिवन शेप में से ज्योमेट्रिकल शेप्स को उन तमाम लिहाज से जिस लिहाज से मैं उससे पूछूंगा कि तीन तीन साइडों वाली जो शेप्स हैं उनको इकट्ठा कर दो, या इस तरह का कोई सवाल पूछा जाएगा। सो ये भी बेसिकली सवाल नहीं है, ये भी असल में नैरो डाउन किया दो तरीक़ों से। एक, हमने उसके लिए जो एक्शन वर्ब चूज़ किया वो वो है जो डूएबल है, जो एक्शनेबल चीज़ है। सो क्लासीफाई देख लें, इनलिस्ट करना, डिफ्रेंशिएट करना, ये तमाम वो अल्फाज हैं जो स्टूडेंट ने करके हमें दिखाने हैं। ये एक्शंस हैं जो वो करेगा और ये एक्शन किन चीज़ों से मुतल्लिक करेगा वो आगे लिखी हुई हैं। Classify geometrical shapes, enlist part of speech, differentiate between forms of writing. यानी पहला हिस्सा वर्ब के क्या करना है और दूसरा उस कंटेंट से मुतल्लिक है जिसमें से वो चीज़ करके दिखानी है। सो ये जो हैं ये स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स कहलाते हैं। स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स जो हैं जिनको आजकल एस एल ओज़ भी कहा जाता है। अब अगर आपको ये लिखने हों तो इनको लिखने के लिए किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहला पॉइंट जो इसमें आपने ज़हन में रखना है वो ये है कि जैसे मैंने पहले भी आपको बताया था कि हर जनरल ऑब्जेक्टिव के नीचे उसके स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव लिखने चाहिए। यानी ये जो प्रैक्टिस है ना कि बाज़ औक़ात हम एक साइड पे सारे जनरल ऑब्जेक्टिव लिख लेते हैं और फिर दूसरी साइड पे उनके स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव, और बाद में ये समझने में दिक्कत होती है कि कौन सा स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव किस जनरल ऑब्जेक्टिव के लिए लिखा गया था।
इस बात से बचने के लिए ज़रूरी है कि हम जो भी जनरल ऑब्जेक्टिव बनाएं उस जनरल ऑब्जेक्टिव के नीचे उसके जो स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स हैं वो लिख लें। मिसाल के तौर पे मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए दिखाता हूँ। जैसे देखिए कि अगर मैंने जनरल ऑब्जेक्टिव ये बनाया कि अंडरस्टैंड्स कॉन्सेप्ट्स, तो इससे मुतल्लिक जितने स्पेसिफिक टास्क मैंने करवाने हैं स्टूडेंट से उनको मैं नीचे यूँ लिस्ट करूँगा। और उनके नंबरिंग देखें मैंने कैसे की, वन के नीचे जो स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव आए उनको 1.1, 1.2, 1.3 लिखा, और वो क्या थे, अंडरस्टैंड मेरा जनरल ऑब्जेक्टिव था ना, तो मैंने उसके नीचे लिखा क्लासिफाई ज्योमेट्रिकल शेप्स। अब कोई स्टूडेंट क्लासिफाई करेगा ज्योमेट्रिकल शेप्स को तो मुझे उसकी अंडरस्टैंडिंग ऑफ कॉन्सेप्ट्स जो मैंने पढ़ाया था वो समझ आएगा। इसी तरह label same sides of given shapes, कुछ शक्लें बनाई होंगी ज्योमेट्रिकल उसके सामने, उसमें से उसने जो सिमिलर साइड्स हैं उनको लेबल करना होगा। या इसी तरह से आप लिख सकते हैं differentiates between forms of rectangles. So ये इस तरीके से आप पहले जनरल ऑब्जेक्टिव फिर उसके नीचे उसके स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव लिखेंगे, जो तीनों इस केस में तीन है और तीनों के तीनों अपने जनरल ऑब्जेक्टिव से मुतल्लिक है, और उनके नंबर्स को देख के हमें समझ आ जाती है कि ये तीनों जो स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स हैं ये ऑब्जेक्टिव नंबर वन से रिलेटेड है। दूसरी बात जिसका आपने ध्यान रखना है कि जब भी स्पेसिफिक लर्निंग आउटकम लिखें तो उसका पहला लफ्ज़ एक एक्शन वर्ब होना चाहिए। जैसे कि अगर आप पिछली स्लाइड पे देखें तो आपको नज़र आएगा कि क्लासिफाई, लेबल, डिफ्रेंशिएट, ये अल्फाज हैं जो स्पेसिफिक उसके अल्फाज हैं जिनको हम कहते हैं कि ये वर्ब्स हैं जो एक्शन डिमांड करते हैं। सो ये एक्शन वर्ब्स हैं, इनसे ये शुरू होगा। एक और बात जिसका आपने ध्यान रखना है वो ये है कि स्पेसिफिक लर्निंग आउटकम्स जो हैं वो रेलेवेंट जनरल ऑब्जेक्टिव को मुनासिब तरीके से कवर करती हैं। मसलन मैंने कंटेंट में तो बेशुमार चीज़ें पढ़ाई थी, अब मैं ये चाहता हूँ कि जब स्पेसिफिक Objectives की कम अज़ कम इतनी लिस्ट ज़रूर हो जो मेरे पढ़ाए गए कॉन्सेप्ट में से एक रीज़नेबल सैंपल को कवर करती हो, ताकि मैं बाद में ये दावा कर सकूं कि ये जो जनरल ऑब्जेक्टिव था स्टूडेंट ने इतना परफॉर्म करके दिखा दिया कि मैं ये फ़ैसला कर सकता हूँ कि ऑब्जेक्टिव किस हद तक मेरी पढ़ाई के बाद अचीव हो सका। सो इस बात का भी मुझे ध्यान रखना चाहिए। इसी तरह से ये तादाद की बात होगी। दूसरा ये कि उसकी रेलेवेंस का भी ध्यान रखना चाहिए। जो जनरल ऑब्जेक्टिव के बाद मैंने स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव लिखे हैं वो उसी जनरल ऑब्जेक्टिव से रेलेवेंट हो। मिसाल इसकी यूँ ले लीजिए आप, फ़र्ज़ कर लीजिए कि मैंने एक ऑब्जेक्टिव बनाया जिसका पहला वर्ब था अंडरस्टैंड्स कॉन्सेप्ट्स। अब अंडरस्टैंडिंग जो है ब्लूम की टेक्सोनोमी का सेकंड लेवल ऑफ लर्निंग है, नीचे से अगर देखें नॉलेज के बाद आता है। अब अब अंडरस्टैंडिंग वाले जनरल ऑब्जेक्टिव के तहत आप एप्लीकेशन लेवल का कोई भी स्पेसिफिक लर्निंग आउटकम नहीं बना सकते, क्योंकि जब मेरे जनरल ऑब्जेक्टिव की डिमांड अंडरस्टैंडिंग है तो इससे हायर लेवल का स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव इसके अंदर नहीं शामिल किया जा सकता। सो ये जो रेलेवेंस से हमारी मुराद थी वो ये है कि आपका जो स्पेसिफिक लर्निंग आउटकम्स हैं वो अपने जनरल ऑब्जेक्टिव की जो डिमांड है उसके अंदर अंदर रह के बनने चाहिए, उससे मुतल्लिक होने चाहिए। इसी तरह कॉन्सेप्ट्स था, जो कंटेंट वाला हिस्सा था, तो उसमें भी ये ध्यान रखना है कि मैं कॉन्सेप्ट्स वही पूछूं स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव में जो उस जनरल ऑब्जेक्टिव के अंदर दिए गए चीज़ के अंदर कवर होते हों, वहाँ पे जो पॉइंट आउट की थी उससे मुतल्लिक होने चाहिए। सो ये तीन चार छोटी छोटी सी बातें हैं, अगर आप इनको जहन में रखेंगे और इनकी मश्क करते रहेंगे तो आपको स्पेसिफिक लर्निंग आउटकम्स की क्लियर और कंसाइज स्टेटमेंट लिखने में मदद मिलेगी।